Press subscribe, bell icon and like button. jainworld.com 25 years of service to Jainism.
तो थ्री ओम से स्टार्ट कर देते हैं। ओम। आज तक ध्यान की बहुत सी बातें हमने की है, अनेक टेक्निक्स आ, हमने डिस्कस किए हैं, कैसे Bahir-Atma, अंतरात्मा और परमात्मा ये हमारे तीन रूप होते हैं, और Bahir-Atma से कैसे हम अंतरात्मा में आए, बाह्य शरीर से कैसे तेजस शरीर और कार्मण शरीर तक चले जाए। श्वास की बातें हमने की, श्वास प्रेक्षा की बातें की, दीर्घ श्वास की बातें की, कैसे कुंभक के द्वारा हम अपनी भावनाओं पर कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे मनोगुप्ति, वचन गुप्ति, काय गुप्ति की सहायता से हम कायोत्सर्ग करके फिर चेतन शक्ति की ओर जा सकते हैं। हमने चेतन शक्ति के ऊर्ध्वगमन की बातें की, कैसे चेतन शक्ति अधोगामी है तो दुख हमें मिलता है, चेतन शक्ति जैसे जैसे ऊर्ध्वगामी होती है दुख पीड़ा यातना कम कम होती चली जाती है।
ध्यान में विचार आते हैं, उसको कैसे कम करें, उसको कैसे कंट्रोल करें, ये बातें हमने की। चक्रों की बातें हमने की। ध्यान की दुनिया में अधर्म ध्यान और धर्म ध्यान, तो अधर्म ध्यान से कैसे बचे और धर्म ध्यान की ओर कैसे जाए, तो हमने संलीनता की, प्रतिसंलीनता की बातें की कि कैसे हम निगेटिव से पॉजिटिव की ओर जाए, कैसे अधर्म ध्यान से निकलकर धर्म ध्यान की ओर हम चले जाए। तो इस प्रकार से बहुत सी और बातें हमने की है। और लास्ट टाइम हमने अधर्म ध्यान और धर्म ध्यान, तो अधर्म ध्यान के जो दो भाग है, आर्त ध्यान और रौद्र ध्यान, इसकी भी बातें की। और धर्म ध्यान में जो है प्रशस्त ध्यान हम उसको कहते हैं, तो उसमें धर्म ध्यान और शुक्ल ध्यान, ये दो हमने देखे। और धर्म ध्यान में फिर जो है कि चार भाग हमने देखे, उसमें आज्ञा विचय ध्यान, विपाक विचय ध्यान, अपाय विचय ध्यान और संस्थान विचय ध्यान। तो हमने देखा आज्ञा विचय ध्यान में कि कैसे जो हमारे आगमों में तत्व दिए हुए हैं, षट द्रव्य है, सात तत्व है, नौ पदार्थ है, इनकी बातें हमें करनी है।
वचन
वो आज्ञा विचय ध्यान, उस पर चिंतन करना है। और विपाक विषय ध्यान में हमने देखा था कि अभी इस क्षण जो मेरे जिंदगी में घट रहा है, कुछ दुख आ रहे हैं, कुछ सुख आ रहे हैं, कुछ, आ, पीड़ाएँ यातनाएँ हैं, तो किस कारण आ रही है, कौन से कर्मों के कारण आ रही है, इसकी एनालिसिस हमें करनी है विपाक विषय ध्यान में। और
अपाय विचय।
अपाय विचय ध्यान जो है वो पास्ट हिस्ट्री का, विपाक विचय ध्यान जो है कि प्रेजेंट। तो आज जो हो रहा है मेरी जिंदगी में, तो मैंने ऐसा क्या किया था, ऐसे कौन से कर्मों के बंध उस समय बांधे थे कि ये विपाक में आज आ गए हैं। तो अपाय विचय ध्यान जो है कि हिस्ट्री में, पास्ट में जाके उसकी एनालिसिस करनी है कि क्या किया था मैंने, किस कारण। और संस्थान विचय की बातें आज हम कर रहे हैं। तो संस्थान विचय में जो है कि आ, पांच मुख्य भाग होते हैं उसके। तो पांच मुख्य भाग जो है, तो संस्थान विषय means basically you use the body, body parts, and with the help of that you sort of work on that. तो उसमें बेसिकली uh, जो हम देखते हैं कि हमारी बॉडी जो है पंच महाभूतों से बनी हुई है, यानी कि पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि और आकाश, ये पांच तत्वों से हमारी बॉडी बनी है। और हम कहते हैं कि जब हम मर जाते हैं तो हमारी बॉडी फिर से उस पांच तत्वों में विलीन हो जाती है। तो संस्थान विषय में हमें पांच भागों में, आ, अब उसमें चार भागों में पहले लेना है, पिंडस्थ, पदस्थ, रूपी और अरूपी। तो पिंडस्थ यानी कि शरीर से जुड़ी हुई, पदस्थ यानी वाणी और मन से जुड़ी हुई, और रूपस्थ यानी कि रूप के सहारे जो भी रूप यानी कि जो हम हमारी इंद्रियों से जान सकते हैं, देख सकते हैं, दैट इज द रूपस्थ। और अरूपी यानी कि जो हम देख नहीं सकते, केवल उसकी अनुभूति। तो इसमें अब पिंडस्थ ध्यान जो है उसको हम ले लेते हैं। और पिंडस्थ के पांच भाग जो हमने अभी देखे थे कि पांच जो महाभूत तत्व है, तो पिंडस्थ में आएगा पार्थिवी धारणा, अग्नि धारणा, वायु धारणा, दैट इज मारुति धारणा, और वारुणी धारणा यानी कि जल, और त्वत तत्व रूपवती धारणा। तो ये पांच जो है इस पर आज हम बातें करेंगे और उसके एक्चुअल एक्सपेरिमेंट भी हम करते चले जाएंगे। तो धारणा का थोड़ा सा मीनिंग हम, अ, क्लियर कर लेते हैं कि धारणा का क्या मतलब होता है। तो एक कहानी है महाभारत की कि द्रोणाचार्य ने सारे शिष्यों को बुलाया और जो आगे पेड़ पर पंछी था, वो पंछी एक रखा हुआ था डमी, तो उन्होंने कहा कि इस पंछी की जो आंख है चमक रही है, वहां पर हमको धनुष्य बाण से, आ, हिट करना है। तो एक एक को बुलाया, यहाँ से खड़ा रहो, देखो क्या दिखता है आपको।
तो किसी ने कहा हाँ वो सामने इतना जंगल है, सब दिख रहा है, पेड़ है दिख रहा है, उस पे शाखा है दिख रही है, पक्षी पंछी दिख रहा है। दूसरा आया, उसने और देखा नहीं मुझे पेड़ दिख रहा है, थोड़े दो चार पेड़ दिख रहे हैं और ये दिख रहा है, शाखा दिख रही है। और एक आया, उसने कहा नहीं सिर्फ पेड़ दिख रहा है। और एक आया, उसने कहा कि नहीं मुझे सिर्फ शाखाएँ दिख रही है। एक ने आया, नहीं एक ही शाख दिख रही है, उसमें पंछी है। करते करते अर्जुन आ गया। तो अर्जुन को पूछा, भाई आपको क्या दिख रहा है? तो अर्जुन ने कहा कि वो पंछी की केवल आंख जो है उतनी ही मुझे दिख रही है, केवल आंख दिख रही है, बाकी कुछ भी नहीं दिख रहा है। न पंछी की बाकी बॉडी मुझे दिख रही है, न डाली जिस पे बैठा है वो दिख रही है, न पेड़ दिख रहा है, न बाकी जंगल दिख रहा है, न आजू बाजू में इतने लोग हैं, कोई नहीं दिख रहा है। केवल केवल पंछी की आंख जो है उतनी ही आंख मुझे देख, दिख रही है। तो यानी कि जो मेरा ध्येय है केवल उतना ही मेरी नजर में है, बाकी सारी दुनिया मेरी नजरों से ओझल हो गई है। सो दैट इज द धारणा। धारणा इज फोकसिंग योर चित्त ऑन ए स्पेसिफिक, जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसके ऊपर फोकस करना, दिस इज द धारणा। एक दूसरे उदाहरण से समझ लेते हैं कि एक नर्तकी है, बहुत सुंदर नर्तकी है, डांस करती है, तो कोई गा रहा है, उधर ताल है, उधर लय है, और उस पर वो परफेक्टली नाच रही है। उसके पैर, उसके घुंघरू सारे सिंक्रोनाइज हो गए हैं। मगर अब उसने अपने सिर पर मटके रखे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात मटके रखे हैं, और वो फिर से डांस कर रही है। तो गायन है, ताल है, लय है, उसका डांस भी है, मगर उसकी सारी अटेंशन जो है मटकी जो है सिर पे रखी हुई उस पर है कि कोई वो मटकी ना गिर जाए। तो सारी फोकस वहां पे है उसकी। सो दिस इज ए धारणा कि जो आपका ऑब्जेक्ट है उस ऑब्जेक्ट पर पूरा का पूरा चित्त फोकस हो जाए। तो ये पांच धारणा जो है कि जब हम इसमें ध्यान करेंगे तो केवल उसी ऑब्जेक्ट पे हमें फोकस करना है। तो पहला जो है पार्थिवी धारणा, यानी कि पृथ्वी से रिलेटेड, जो हमारे पांच तत्वों से, पंच तत्वों से एक तत्व है जिससे हमारी बॉडी बनी हुई है। तो चलिए आंख बंद कर लीजिए, ध्यान की मुद्रा में आ जाइए क्विकली।
थोड़ा कायोत्सर्ग कर लीजिए क्विकली। मनोगुप्ति, वचन गुप्ति, काय गुप्ति जितनी साधती है, मगर ज़्यादातर काय गुप्ति साधनी है 80% 90%। तो रिलैक्स कर लीजिए बॉडी को पूरा कंप्लीटली, पैर, हाथ, पीठ, छाती, पेट, चेहरा, सर, ललाट, सारा every part in the body completely relax करना है। जहाँ जहाँ भी टेंशन है वहाँ ज़्यादा फोकस करके उसे रिलैक्स कर लेना है। और क्योंकि हम शरीर पर फोकस करेंगे तो मन का भी यूज़ करेंगे और तर्क बुद्धि का भी थोड़ा यूज़ करेंगे, तो उसमें जो है कि हमारी वचन गुप्ति और मनोगुप्ति कम होगी क्योंकि उसका हम यूज़ करेंगे, but it is focused on one objective. तो चलिए अब इमेजिन कीजिए कि आप कैलाश पर्वत पर पहुँच गए हैं जहाँ भगवान आदिनाथ का निर्माण हुआ था, और वहाँ पे सहस्त्र दल वाला कमल है, स्वर्ण का कमल है, सहस्त्र दल वाला स्वर्ण कमल है, और उस पर आप बैठे हुए हैं, ध्यान मुद्रा में बैठे हैं। तो इमेजिन कीजिए कैलाश पर्वत पर सहस्त्र दल वाला स्वर्ण कमल है, उस पर आप बैठे हुए हैं और चारों तरफ बर्फ है और बर्फ पर सूरज की किरणें गिर रही है, तो सारा माहौल ऐसे लगता है कि चांदी, चमकती हुई चांदी से बना हुआ है। भक्तामर स्तोत्र में हम कहते हैं कलधौत कांतम, यानी कि चमकते हुए चांदी की तरह। तो आपके चारों ओर चमकते हुए चांदी की तरह सारा माहौल है, सफेद ही सफेद, चमकदार सफेद है। और वहाँ पे आप स्वर्ण कमल पे, सहस्त्रदल स्वर्ण कमल पे बैठे हैं, ध्यान मुद्रा में बैठे हैं। और अब इमेजिन कीजिए कि आपका जो आभा मंडल है, आपके शरीर के चारों ओर जो आभा मंडल होता है वो आपको दिख रहा है अभी, और जैसी आपकी लेश्या है उस प्रकार से वो रंग उस आभा मंडल में आ रहा है।
तो कैलाश पर्वत पर आप बैठे हैं स्वर्ण कमल में, सहस्त्र दल के सम-, स्वर्ण कमल में। तो सहस्त्र दल जो है वो भी आप गिनते जाइए कि कितने हैं। और वहां पे आप ध्यान मुद्रा में बैठे हैं, चारों ओर कलधौत कांतम, यानी कि चमकते हुए स्वर्ण की तरह सारा माहौल वहां पर है, क्योंकि सारा बर्फाच्छादित और सूर्य की प्रभा से चमक रहा है। और अब, अब आपको आपका आभा मंडल दिख रहा है और उसमें जैसे आपकी लेश्या है उस प्रकार से रंग उसमें आपको दिख रहे हैं। तो जो छह लेश्या है एक एक करके आप बदलते चले जाइए। कृष्ण लेश्या, नील लेश्या, कपोत लेश्या, पीत लेश्या, पद्म लेश्या, शुक्ल लेश्या। तो एक एक लेश्या से जो आप चलते जाइए और रंग वैसा बदलते चले जाएगा। ये सारी चीजें आपको देखनी है एक साथ में, विजुअलाइज करनी है सारी की सारी। कैलाश पर्वत पर आप बैठे हैं, सहस्त्र दल स्वर्ण मंडित सहस्त्र दल पर बैठे हैं, ध्यान मुद्रा में बैठे हैं, चारों ओर कलधौत कांतम, चमकते हुए स्वर्ण, अ, चमकते हुए चांदी की तरह माहौल है और उसमें आपको आपके शरीर का आभा मंडल दिख रहा है और जैसे लेशा आ रही है उस प्रकार से रंग बदल रहा है। इमेजिन कीजिए, यहां पर कल्पना शक्ति का यूज हमें करना है। फिर से इमेजिन कीजिए, सारे की सारी चीजें आपके आंखों के सामने आनी चाहिए। कैलाश पर्वत, सहस्त्र दल, स्वर्ण कमल, उस पर आप ध्यान मुद्रा में बैठे हैं, चारों ओर चमकती चांदी का जैसा माहौल और उस पर अब आपके शरीर का आभामंडल आपको क्लियरली दिख रहा है। सो दिस इज अ पार्थवी धारणा। इसको आप प्रैक्टिस करते चलना है। यहाँ पर अभी हमने 2-3 मिनट ही की है, but normally you should do it for 15 minutes and this visualisation जो है वो क्लियर क्लियर होते चले जाएगा। जैसे जैसे आप इसको रिपीट करते चले जाएंगे, आ, 3-4 months time you will really start visualizing everything that it is happening in front of your eyes. So this is the, uh, पार्थिव धारणा। इसके बाद जो है आग्नेय धारणा नेक्स्ट है अग्नि। तो जैसा हम जानते हैं कि नाभि का जो केंद्र है वो हमारा तेजस केंद्र है। अग्नि का सेंटर जो है वो नाभि का केंद्र है, मणिपुर चक्र जो है। तो अब हम इसी तरह से इमेजिनेशन, इमेजिनेशन के साथ आग्नेय धारणा की ओर बढ़ जाते हैं। तो आप फिर से सहस्त्रदल कमल पर बैठे हैं, कैलाश पर्वत पर होने की जरूरत नहीं, कहीं भी आप बैठे हैं, सहस्त्रदल स्वर्णमय कमल पर बैठे हैं, ध्यान मुद्रा में बैठे हैं और आपके नाभि के पास 16 दल वाला एक कमल है खिला हुआ, और इसमें 16, इसमें जो है कि जो मूल अक्षर है वो अ आ इ ई उ ऊ ए आई ओ औ अम अहा, ऋषि का रु, ह्रस्व और दीर्घ रु रु और लु, ल र और उ, उसमें तो लु और लु दीर्घ। तो ये जो बीजाक्षर है 16 बीजाक्षर है, ये एक एक पंखुड़ी में एक एक लगा है, अ आ इ ई उ, like that. So you start visualizing now कि नेवल सेंटर के पास आपके 16 दल वाला कमल खिला हुआ है और आप सहस्त्रदल कमल पर बैठे हैं स्वर्ण मंडित, और नाभि के पास सामने एक दूसरा कमल खिला हुआ है 16 पंखुड़ियों वाला, और उसमें आपने अ आ इ ई उ ये 16 जो बीजाक्षर है वहां लिखे हुए हैं। तो ये 16 बीजाक्षर आपको विजुअलाइज करने हैं। अ आ तो आपके आंखों के सामने आ जाने चाहिए, विजुअलाइज होने चाहिए। और अब विजुअलाइज कीजिए कि वो कमल रोटेट हो रहा है, तो अ आ इ ई, तो आपके आंखों के सामने एक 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 बीजाक्षर आने लगा है। अ आ इ ई उ ऊ ए आई ओ औ अम अ। तो विजुअलाइजेशन इसको करते रहिए। फिर हृदय के पास में दूसरा एक कमल, मगर ये अधोगामी है। नेवल सेंटर के पास जो है ऊर्ध्वगामी है, उसकी पंखुड़ियाँ ऊपर की तरफ है, और हृदय के पास जो है अधोगामी है, उसकी पंखुड़ियाँ नीचे की तरफ है। यानी कि नेवल सेंटर का और हृदय के पास का फेसिंग ईच अदर हो गया। तो उसमें आठ पंखुड़ियाँ है हृदय के पास जो है, और इस आठ पंखुड़ियों में आठ कर्म के नाम लिखने हैं, विजुअलाइज करने हैं। ज्ञानावरण, दर्शनावरण, मोहनीय, अंतराय, और बाकी ये चार घाती कर्म हो गए, और, अ, बाकी चार अ-, अघाती कर्म जो है कि नाम कर्म है, गोत्र कर्म है, आयु कर्म है, तो ये सारे चारों उधर लिखने हैं। तो आठ कर्म वहां पे हो गए, और यहाँ पे सोलह बीजाक्षर। और आगे इमेजिन कीजिए कि आप जो बैठे हैं, आपके बाजू पे एक त्रिकोण बन गया, आप त्रिकोण के सेंटर में आ गए हैं। तो त्रिकोण के मध्य में आप है, ती-, त्रिकोण बन गया है, और त्रिकोण के तीन कोण में स्वस्तिक है, एक स्वस्तिक एक कोण में टॉप में, दो बॉटम में एक एक स्वस्तिक और है। और जो लाइन है उसमें आप रम, रम नाम का अक्षर जो है, रम, र के ऊपर टिम्ब जो है, तो रम टेन रम एक लाइन पे, दूसरी लाइन पे टेन रम और तीसरी लाइन पे टेन रम। तो इमेजिन कीजिए सहस्त्रदल कमल पर आप बैठे हैं, ध्यान मुद्रा में बैठे हैं, नाभि सेंटर पे सोलह दल वाला कमल खिला हुआ है, वहां पे सोलह बीजाक्षर हमने डाल दिए, अ आ इ ई। और हृदय के पास आज्ञा चक्र जो है, आनंद केंद्र जो है, वहां पर एक कमल आठ पकड़ियों वाला कमल खिला हुआ है, और एक एक पकड़ियों पे हमने एक एक जो है कर्म के नाम लिख दिए हैं। और ट्रायंगल जो है, ट्रायंगल बना हुआ है तीन स्वस्तिक कॉर्नर में, और रम दस बार बिटवीन द स्वस्तिक इक्वल डिस्टेंस पे रम तीनों लाइन पे दस दस दस।
तो चलिए अब ये जो कमल खिली है उसके सेंटर में जो है रिम है, दोनों नेवल सेंटर के पास का जो कमल है और अनाहत चक्र के पास का, आनंद केंद्र चक्र के पास का सेंटर में रिम है। अब रिम जो है नेवल सेंटर के पास, वहाँ अग्नि प्रज्वलित हो रही है। धीरे धीरे अग्नि बढ़ रही है और वहाँ से वो एक एक पकड़ियों में अग्नि जा रही है। तो ओ के पकड़ियों में गई, आ के पकड़ियों में गई, वहाँ पे अग्नि बढ़ रही है। तो सोलह पकड़ियों में अग्नि है और अग्नि ज्वाला बढ़ रही है, बढ़ रही है। और वैसे ही हृदय के पास जो रिम है वो भी, वहाँ पे भी अग्नि बढ़ रही है और वहाँ से आठों पंखुड़ियों में अग्नि प्रज्वलित हो रही है। ज्ञानावरण, दर्शनावरण, मोहनीय, अंतराय, वेदनीय, आयु, नाम, गोत्र, सब में अग्नि प्रज्वलित हो और बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है। दावा नल में जैसी अग्नि होती है वैसी अग्नि बढ़ रही है, भयंकर अग्नि। और त्रिकोण जो है, अब त्रिकोण के अंतर, अंदर से फिर अग्नि शरीर की तरफ आ रही है, आपके शरीर की तरफ आ रही है। तो त्रिकोण के तीनों बाजू से अग्नि की ज्वालाएँ आपके शरीर तक आ रही है। हर एक रम से अग्नि ज्वाला आपकी तरफ आ रही है। स्वस्तिक जो है उसमें से अग्नि ज्वाला निकल कर आपकी तरफ आ रही है। तो आपके शरीर को चारों ओर से प्रलय काल की जो अग्नि होती है, ऐसी अग्नि, और धीरे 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 आपका शरीर जल रहा है, आपके कर्म जो है जल रहे हैं। इमेजिन कीजिए कि जो आठ दल वाला कर्म का ये है, ज्ञानावरण जल रहा है, दर्शनावरण जल रहा है, यू नो वेदनीय जल रहा है, मोहनीय जल रहा है, आयु नाम गोत्र, सारे कर्म जल रहे हैं। एक एक पंखुड़ी जो कर्म है उसको विजुलाइज करके, और नाभि चक्र के सारे सोलह जो बीजाक्षर है, हर एक में अग्नि लगी है, और त्रिकोण की तरफ से भी अग्नि बॉडी की तरफ आ रही है। तो दावा नल की तरह धो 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 अग्नि जल रही है, बढ़ रही है, और धीरे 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 आपका शरीर जल कर राख हुआ है, सारे कर्म जल कर राख हो गए हैं। और अब इमेजिन कीजिए कि धीरे धीरे अग्नि कम हो रही है, कम हो रही है, और अग्नि बुझ गई है।
और यहाँ पे एक बात हमेशा याद रखनी है, जब भी हम अग्नि की बात करते हैं तो निर्धूम होती है, यहाँ धुआँ नहीं होता है। तो इसलिए हम कहते हैं कि निर्धूम वर्ति नपवर्जित तैलपुर वगैरह। तो निर्धूम जो है अग्नि को हमें देखना है, वहाँ कोई धुआँ नहीं है। तो सारा शरीर हमारा जल गया है, सारे कर्म हमारे जल कर राख हो गए हैं। तो चलिए आग्नेय धारणा से हम निकलकर बाहर आ जाते हैं और अगली धारणा पर चले जाते हैं, मारुति धारणा यानी कि वायु। तो फिर से इमेजिन कीजिए कि आप अभी आपका सहस्त्र दल का कमल तो है ही, उसके ऊपर जो आपकी बॉडी थी वो अब केवल राख बनकर बनी है, मगर वो सिर्फ बॉडी शेप में ही है अभी, उसको डिस्टर्ब नहीं हुआ है। तो अभी इमेजिन कीजिए कि जोर से यू नो टोर्नेडो, हरिकेन, बहुत जोर से हवा बह रही है, जोर से हवा चारों तरफ से आ रही है, हवा के आने का आवाज आ रहा है। जोर से हवा जब आती है तो आवाज के साथ आती है, तो उस आवाज को भी महसूस कीजिए। हवा चारों तरफ से हवा आ रही है और जो जलकर राख वहाँ है उसको धीरे धीरे उड़ा के ले जा रही है। धीरे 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 जो आपके शरीर के आकार में बैठे थे राख के कण, वो उड़कर चले जा रहे हैं, है ना। उड़ उड़ के कहेगी खाक सनम, तो एक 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 उसके कान उड़ रहे हैं। तो कर्म मल की जो अशुद्धि थी, शरीर की जो अशुद्धि थी, जो राख के रूप में अभी बाकी है, वो धीरे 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 निकल कर जा रही है। प्रचंड वायु जो है उसकी इमेजिनेशन आप कीजिए। हरिकेन है, टोर्नेडो है, उसको इमेजिनेशन कीजिए और धीरे धीरे जो जलकर राख हुए आपके शरीर इसके कण हैं वो धीरे धीरे हवा में जा रहे हैं, एक एक करके, एक एक करके, एक एक करके। तो चलिए मारुति धारणा से वापस आ जाते हैं। वारुणी धारणा यानी कि जल। तो फिर से इमेजिन कीजिए, अब आपकी राख जो है इधर उधर उड़ गई है, कुछ थोड़ी वहां पर अभी बची है, बाकी हवा के कारण इधर उधर बिखर गई है। तो अब आसमान में जलधारा, मेघ आ रहे हैं, प्रचंड मेघ आ रहे हैं, काले घनघोर वर्षा करने वाले मेघ आ गए हैं और उनका गर्जन हो रहा है, मेघों का गर्जन हो रहा है, जोर जोर से गर्जन हो रहा है। उसकी आवाज को इमेजिनेशन कीजिए। और मेघों के घर्षण के कारण बिजली पैदा हो गई है, बिजली के कड़क, बिजली के लाइट को महसूस कर दीजिए, उसके साथ जो आवाज आता है, बिजली कड़कती है, उसका अनुभव कीजिए। और अब धीरे धीरे बारिश आनी शुरू हो गई है। जहां आपकी जली हुई राख पड़ी हुई है वहां बारिश की वर्षा हो रही है। पहले छोटी छोटी बूंदें आ रही है, फिर घनघोर वर्षा हो रही है, बड़ी बूंदें कंटिन्यूअस जोर जोरों शोरों से वर्षा हो रही है। और वो वर्षा होने की जो आवाज आती है उस आवाज को महसूस कीजिए, उस आवाज को इमेजिन कीजिए। जोर से बारिश होती है तो उसकी बूंदों की आवाज आती है, मेघों के गर्जन की आवाज आती है, बिजली के कड़कने की आवाज आती है, बिजली के कड़कने के से प्रकाश हमें दिखता है। तो घनघोर बादलों के बीच के कारण जो अंधकार आ गया, उसमें चमकती हुई बिजली का प्रकाश, बादलों का घनघोर आवाज और बारिश, जोरों शोरों से जो बारिश हो रही है उसका आवाज, और वो बूंदे पूरे राख को बहा कर ले जा रही है। जो भी राख हवा के कारण बिखर गई थी, थोड़ी वहाँ पड़ी थी, वो सारी की सारी, सारी की सारी, सारी की सारी बहकर चली जा रही है। तो चलिए वारुणी धारणा से हम निकल कर आ जाते हैं। और आखिरी जो है तत्व रूपवती धारणा। तो यहाँ पर अभी हमें इमेजिन करना है कि हमारे कर्ममल निकल गए, हमारा शरीर जल गया है, तो हमारी शुद्ध चेतन शक्ति रही है। तो उस शुद्ध चेतन शक्ति को, उस सिद्ध स्वरूप को हमें इमेजिन करना है। तो सिद्ध की जो बॉर्डर लाइन वाली आकृति होती है, तो स्टैंडिंग या सिटिंग पोजीशन में ओनली हमारी बॉडी की जो बॉर्डर होती है, ऐसी सिद्ध की जो मूर्ति होती है उसको इमेजिन कीजिए। और उसकी जो क्वालिटीज है सिद्धों की, अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत वीर्य, अनंत सुख, अव्याबाधत्व, अवगाहनत्व, सूक्ष्मत्व वगैरह वगैरह जो उसकी क्वालिटीज है उसको इमेजिन कीजिए और सिद्ध स्वरूप को यहाँ पर इमेजिन कीजिए कि मेरे सारे कर्म जलकर राख हो गए, मेरा शरीर अभी जलकर राख हो गया है और मेरी चेतन शक्ति शुद्ध स्वरूप में यहाँ पर है। तो चलिए धारणाओं से वापस आ जाते हैं। तो यहाँ पर जो है कि शरीर के माध्यम से हमने स्थूल से सूक्ष्म की ओर जाने की कोशिश की है। आग्नेय धारणा से हमने कर्ममल को जलाने की, शरीर को जलाने की, तो आग्नेय धारणा से जो हमारा, अ, तेजस शरीर है वो पुष्ट होता है, वो स्ट्रांग होता है, वो शुद्ध होता है और हमारी इसमें आभा का निर्माण होता है। एक तेज आपके चेहरे पे आएगा, एक तेज आपके बॉडी में आएगा, एक ओज आपकी वाणी में आएगा, एक प्रखरता आपके विचारों में आएगी, विवेकशीलता आएगी। ये सारी आग्नेय धारणा के कारण आपको प्राप्त हो जाएगी। और वरुणी धारणा है और पार्थिवी धारणा है और, अ, जल की जो धारणा है उससे भी हम जो है कि हमारे कर्ममल कैसे निकल के जा रहे हैं, और आखिरी जो है सिद्ध स्वरूप की धारणा। तो धर्म ध्यान में ये पिंडस्थ ध्यान की बात अत्यंत महत्वपूर्ण है और ये प्रैक्टिकली आप इजीली कर सकते हो। Very very easily you can start doing it. और जैसे जैसे आपकी प्रैक्टिस बढ़ती जाएगी, you will start feeling the change in yourself. तो स्पेशली आग्नेय धारणा बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि उससे आपका तेजस शरीर की शुद्धि होगी, तेजस शरीर का बल बढ़ेगा और फिर आपके फिजिकल बॉडी में भी उसके इफेक्ट आने शुरू हो जाएगी। आपके चेहरे पे तेज आएगा, आपके बॉडी में तेज आएगा, आपकी वाणी में हो जाएगा, आपके विचार और आचार में बदला जाएगा। तो पिंडस्थ ध्यान एक इम्पॉर्टेंट स्टेप है और बहुत इजीली प्रैक्टिकली हम कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है आलंब ध्यान है, क्योंकि हम किसी वस्तु को आलंब ले रहे हैं, शरीर का ले रहे हैं, अग्नि का ले रहे हैं, पृथ्वी का ले रहे हैं और जल का ले रहे हैं, फिजिकल बॉडी का ले रहे हैं, तेजस बॉडी का ले रहे हैं, कार्मान बॉडी का ले रहे हैं। तो इसीलिए जो धारणा की बातें जो है, पिंडस्थ ध्यान की जो बातें हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है ध्यान की गहराइयों में हमें ले जाने के लिए। और इसका सतत अभ्यास यदि आप करेंगे तो कम से कम 15-20 मिनट तो करना है। यहाँ पे हमने दो दो तीन तीन मिनट की है, तो जैसे आपको समझे कभी एक दिन में एक ही कर लेनी है या दो तीन करनी है, दो करनी है, जैसे आपको टाइम स्लॉट एडजस्ट होता है, but 15 to 20 minutes you should be doing. तो यहाँ पर कोई प्रश्न है तो हम,
तो अभी तो हमने ये पहला ही भाग किया है संस्थान का, संस्थान का मतलब पिंडस्थ, उसके बाद और तीन भाग, चार और बाकी हैं।
हाँ, तो पिंडस्थ है, पदस्थ है, रूपस्थ है, रूपातीत, 4, तो 3 बाकी है अभी।
अच्छा, नहीं आपने कहा था पाँच है, पहले चार की बात करेंगे फिर बाद में पाँच होंगे।
नहीं, 5 जो है धारणा है, पांच,
ओके,
पांच धारणा है, तो वो 5 धारणा हमने कवर कर लिया आज, और वो 5 धारणाएँ पिंडस्थ की है, तो पिंडस्थ को हमने कवर अप कर लिया है।
ठीक ठीक, समझ
नेक्स्ट जो है पदस्थ है, तो नेक्स्ट टाइम जो है पदस्थ भी डिटेल में जाना पड़ेगा। पदस्थ इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो नेक्स्ट टाइम में विल कवर ओनली पदस्थ और रूपी और अरूपी जो है ना, वो हम, आ, उसके आगे के लेक्चर में दोनों कवर कर लेंगे।
हाँ जी।
बट बहुत इंपॉर्टेंट, uh, स्टेप्स है ये धर्म ध्यान की ओर, उसमें ये स्टेप्स बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और you can see the benefits you know in few months time. उसके बहुत लंबा आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। तो जैसे आप प्रैक्टिस करते चले जाएँगे तो you will start, uh, you know the benefits will be very visible even in the physical body. तो चलिए यहाँ पे तीन ओम करके आज का सेशन हम खत्म कर देते हैं। ओम। Have a nice day. And we close the session here now.
जय जिनेंद्र।
Jai Jinendra.
Press subscribe, bell icon and like button. jainworld.com, 25 years of service to Jainism.